दोस्तों, आज भारत के इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर से एक ऐसी खबर सामने निकल के आई है जो अगले कई दिनों तक शी जिनपिंग को सोने नहीं देगी। यदि आपको याद हो तो जैसे ही भारत ने एप्पल से अपने आईफोन्स का एक्सपोर्ट बढ़ाए हैं, वैसे ही चाइना के अंदर एप्पल का बाइकआउट शुरू हो चुका है और ऑफिशियली इन चीजों को प्रमोट किया जा रहा है कि अब चाइना के अंदर एप्पल नहीं बल्कि हुआवी जैसे स्मार्टफोन्स का इस्तेमाल किया जाए। और ये बात भी हम सभी अच्छे से जानते हैं कि एप्पल की काफी बड़ी मैन्युफैक्चरिंग अभी भी चाइना के अंदर होती है, लेकिन अब ये मैन्युफैक्चरिंग चाइना से जिस तरीके से भारत के अंदर शिफ्ट हो रही है, चाइना को इस बात का अंदाजा कभी नहीं था, क्योंकि अभी तक अंदाजा यही लगाया जा रहा था कि भारत के अंदर चाइना से बने हुए कंपोनेंट्स आएंगे, भारत में असेंबल होंगे और एक्सपोर्ट्स होंगे। लेकिन अब कुछ ऐसी कंपनियां सामने निकल के आ रही हैं जो भारत के अंदर कंपोनेंट्स मैन्युफैक्चरिंग करना शुरू कर रही हैं, जिसमें आज की बड़ी खबर कि जापानीज कंपनी टीडीके कॉर्पोरेशन अब भारत के अंदर आईफोन्स में इस्तेमाल होने वाली लिथियम आयन बैटरीज को मैन्युफैक्चर करने का काम शुरू कर रही है। Battery is the important part of iPhones और अब ये मैन्युफैक्चरिंग भारत के अंदर शुरू होगी, जिसके बाद और भी बहुत सारे एंड्रॉइड स्मार्टफोन्स की मैन्युफैक्चरिंग एप्पल के कॉम्पिटिशन में चाइना भारत में शुरू करेगा। डेफिनेटली दोनों तरफ से भारत को फायदे हैं और इस खबर को आप तक बताते हुए हमें बहुत खुशी हो रही है। पूरी डेवलपमेंट क्या है आज के इस वीडियो में समझते हैं। बस हमें सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, रिसेंटली बिजनेस स्टैंडर्ड की रिपोर्ट के मुताबिक ये अनाउंसमेंट की गई है, जहां पर टीडीके, जो कि जापान की काफी जानी मानी कंपनी है और ये भारत के अंदर एप्पल फोन के इस्तेमाल होने वाली लिथियम आयन बैटरीज को मैन्युफैक्चर करने का काम शुरू कर रहे हैं। जहां कुछ समय पहले ही इस कंपनी ने हरियाणा के अंदर करीब 180 एकड़ लैंड को खरीदा है, जहां पर इस नई यूनिट को सेटअप किया जाएगा। इसके बारे में भी भारत के deputy minister of information technology Rajeev Chandrasekhar ji ने एक्स के माध्यम से इंफॉर्मेशन दी है। और चीन के लिए दुख की बात यह है कि साल 2005 में चाइना की कई सारी बैटरी टेक्नोलॉजीज कंपनी को इस कंपनी की तरफ से एक्वायर किया गया था और अब उसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए भारत के अंदर प्रोडक्शन किया जाएगा। और दूसरी बड़ी चीज की एप्पल ने अनाउंसमेंट कर दी है कि इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर वो करीब 5 से 7 बिलियन यूएस डॉलर के आईफोन्स भारत से एक्सपोर्ट करने वाले हैं, जहां भारत के majority iPhones UK, Italy, France, Middle East, Japan, Germany and Russia जैसे देशों के अंदर एक्सपोर्ट किए जाते हैं। एक समय ऐसा था कि भारत के अंदर आईफोन्स का सबसे लोएस्ट वर्जन मैन्युफैक्चर किया जाता था, लेकिन अब सिचुएशन ऐसी है कि लेटेस्ट से लेटेस्ट मॉडल लॉन्च होने से पहले ही भारत के अंदर प्रोड्यूस होने की प्रक्रिया में आ जाता है। और चाइना के लिए दुख की खबर यह भी है कि एप्पल ने कहा है कि अभी वो भारत के अंदर अपने टोटल प्रोडक्शन का सिर्फ 7% हिस्सा कर रहे हैं, लेकिन कुछ समय बाद ये 25% हो जाएगा, यानी कि दुनिया में बिकने वाला हर चौथा आईफोन भारत में तैयार हुआ होगा। और इसका इंपैक्ट भारत के अंदर एंड्रॉइड स्मार्टफोन की बैटरी सेक्टर पर भी पड़ेगा, क्योंकि कुछ समय पहले सनी ओपोटेक ने कहा था कि वो भारत के अंदर आईफोन्स के कैमरा मॉड्यूल्स का प्रोडक्शन शुरू कर रहे हैं, जिनके पास ऑलरेडी तिरुपति के अंदर एक यूनिट है और ये कई सारे अलग अलग स्मार्टफोन्स के लिए कैमरा मॉड्यूल्स मैन्युफैक्चर करते हैं। तो एप्पल ने भी अनाउंसमेंट की थी कि ये करीब 300 मिलियन यूएस डॉलर की इन्वेस्टमेंट करेंगे और आईफोन्स के कैमरास का प्रोडक्शन यहाँ पर किया जाएगा। तो आप ध्यान से देखो तो यहाँ पर पूरी सीरीज चलाई जा रही है, जहां पर कंपोनेंट्स यानी कि सेमीकंडक्टर जो इंपॉर्टेंट पार्ट है उसको गुजरात में बनाने की तैयारी शुरू की जा रही है। इसके बाद कैमरा मॉड्यूल्स और बैटरी पर यह बात आ चुकी है और यही वो चीजें हैं जो चाइना को दिन रात परेशान कर रही हैं। भारत की इस बढ़ती डेवलपमेंट के लिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखिएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।